Hello friends, welcome back to my YouTube channel. जय माता दी। तो आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कि करवाचौथ के व्रत में हमें चाय, पानी या दूध पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए। फ्रेंड्स, मैं आपको पहले ही बता देती हूँ, ये वीडियो उन महिलाओं के लिए है जिनकी नई नई शादी हुई है और पहली बार करवाचौथ का व्रत पड़ रहा है। बहुत से लोग पूछते हैं कि मैम, हमें करवाचौथ के व्रत में चाय, पानी या दूध पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए। फ्रेंड्स, की करवाचौथ का व्रत करने का, पूजा करने का अलग अलग परिवारों में अलग अलग रीति रिवाज होता है। सब अपने अपने परिवार के रीति रिवाज से करवाचौथ का व्रत रखते हैं और करवाचौथ की पूजा करते हैं। कहीं कहीं पर तो सरगी खाने का भी रिवाज है। पंजाब, बिहार, हरियाणा में सरगी खाने का बहुत ही प्रचलन है, लेकिन हमारे उत्तर भारत में सरगी खाने का प्रचलन नहीं है। पंजाब, बिहार, हरियाणा में महिलाएं तारों की छांव में नहा धोकर सरगी खाती हैं। सरगी में महिलाएं फलहार वाला खाना खाती हैं जो व्रत में खाया जाता है। सरगी में चाय, दूध, जूस और पानी भी शामिल होता है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, जिन महिलाओं की नई नई शादी हुई है और पहली बार करवाचौथ का व्रत रख रही हैं तो उन्हें चाय और दूध पानी पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए। यदि आप पहली बार करवाचौथ का व्रत रख रही हैं और आपके यहाँ सरगी नहीं खाई जाती है तो पहली बार करवाचौथ के व्रत में आपको दूध, चाय या पानी ले लेना चाहिए। तो फिर आपको दूध, चाय और पानी में से कोई एक चीज़ सुबह के टाइम या फिर दोपहर के समय में पी लेना चाहिए। आपको दिन में सिर्फ एक बार लेना है, या तो आप दोपहर में चाय, दूध या पानी पी सकते हैं या फिर आप सुबह के समय चाय, पानी या दूध में से कोई एक चीज़ पी सकते हैं। वो इसलिए यदि आप किसी परिस्थिति में फंस जाएं तो हमेशा एक बार करवाचौथ के व्रत में चाय, पानी या दूध में से कोई एक चीज़ पी सकते हैं। और ये काम शादी की पहली करवाचौथ के व्रत में ही किया जाता है। और मैंने भी खुद अपनी शादी की पहली करवाचौथ के व्रत में चाय पी थी, क्योंकि मेरी सासू माँ ने कहा था कि पहला करवाचौथ का व्रत है, इसमें चाय या दूध या पानी में से कोई एक चीज़ पी लो, जिससे यदि आप किसी परिस्थिति में फंस जाओ तो करवाचौथ के व्रत में आप एक बार दूध, चाय या फिर पानी में से कोई एक चीज़ ले सकें। तो फ्रेंड्स, मैंने अपनी सासू माँ के कहने पर चाय पी थी पहली करवाचौथ के व्रत में। ये नहीं है कि आप शादी के तीन चार साल बाद ये परंपरा अपनाएं या फिर दो साल बाद या उससे भी ज़्यादा अधिक चौदह पंद्रह साल बाद ये काम करें। और यदि आपकी शादी को कई साल हो गए हैं तो आप दूध या चाय पानी कुछ भी ना लें, जैसे आप रहती आई हैं शुरू से वैसे ही आप करवाचौथ का व्रत करें।
और मैं ये सब बातें ऐसे ही नहीं कह रही हूँ। पहले के ज़माने में हमारी दादी, नानी, हमारी माँ, हमारी सास पहली करवाचौथ के व्रत में चाय और दूध पानी में से कोई एक चीज़ पीने को क्यों कहती हैं? वो इसलिए कहती हैं बस हम कोई समस्या में फंस जाएं, कि इसकी परिस्थिति में फंस जाएं, तो हम इन तीनों चीज़ों में से कोई एक चीज़ पी सकते हैं।
इसी कारण।
और यदि आपके परिवार में कोई बुजुर्ग महिला हो, जैसे आपकी माँ हो या दादी, नानी, या फिर आपके आस पड़ोस में कोई बुजुर्ग महिला हो, तो आप ये बात उनसे भी पूछ सकते हैं, वो भी यही बात कहेंगी जो मैं आपको बता रही हूँ। फ्रेंड्स, और ये वीडियो केवल सिर्फ उन्हीं महिलाओं के लिए है जिनका पहला करवाचौथ का व्रत है, जिनकी नई नई शादी हुई है, उन महिलाओं के लिए नहीं है जो पहले से ही करवाचौथ का व्रत कर रही हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको ये बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। ये वीडियो सिर्फ उन महिलाओं के लिए है जिनकी नई नई शादी हुई है, पहला करवाचौथ का व्रत है, उन महिलाओं के लिए नहीं है जो पहले से ही करवाचौथ का व्रत कर रही हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। यदि आप हमारे चैनल rightchoiceneeraj पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। करवाचौथ व्रत की आप सभी को लख लख बधाइयाँ।